हे गाइज वेल्कुम टे नियू ब्लॉग और मैं हूँ आशी स्पाठक दोस्तों और आज मैं आपको अपना गाउं दिखाने माला हूँ एक बार मैंने अपने गाउं का ब्लॉग वन बनाया था तो उसमे मैंने दिखाया था ठंडी के सीजन में जब वहां पर सरसो और मटर की फसल लगी हुई थी लेकिन इस टाइम पर है बरसाद का मौसम है और मेरे पीछे आप देख सकते हो कितना अच्छा गाटा उठा हुआ है और बहुत ही अच्छा लग रहा है यहां पर पीछे देख सकते हो यह हमेरा गाउं है यह हमारा गाउं है जो दिखाई दे रहा है यह और यहां पर जो है यह हमने पेंड लगा रखा है आम का है यह आम के पेंड है खेतों में मैं लेके चल दा हूँ और यह जो सामने आप द बड़ा होगा फिर जाके इसको ये धान खेतों में लगाने लाइक होगा अब टाइम लेगा इसको जो है बड़ा होने में 15 से 20 दिन का है और ये बारिस भी शुरू हो गई है यहां पर काफी अच्छा मौसम लग रहा है दोस्तों इसमें और ये जो घटा है ये मुझे लगता हो गई है ये अच्छा इसम yat daw ये घज है इसको यो है इसको है जड़ से और इसको जो एसे बेचा देते हैं ये फिए सब पतला दान है और बगल वाला मुटा दान हैं और ये बगल वहमारा पंपिंग सपका मेशीन है इससे पानी चलाते है यहां पर ये बोर है और तकुनमिलाजुला यह बहुत ही अच्छी जगہ है गाउं चोब इस टाइम पे बहूत ही अच्छी सेन इसे तो अगर आप भूमने आना चाहते हैं, तो आ सकते हैं भूमने गाउं में क्योंकि बहुत ही अच्छा लग रहा है यहां पर इस थे बगल ना एक चीज में और आपको बता दे रहा हूं कि यहां पे कितनी दूर दूर पे होते हैं देख सकते हूं है हमारा यह और फिर पूजा पार्थ मन्दिर च्राइब का यह जगह है गोशतो देख सकते हों कि गिर गई बाइरिस यहां पैण और भागा अब चलते हैं घर की और और बहुत 废े का आ और भागना अदे हैं कि अयूई थर तो है तो दुस्ता चारा अभी तो बारिष होगा है समात लेकिन अभी फिजक्ते हो specifically कभी भी और्ल चाइब होँ है तो खत्रा अभी में लग तो घर में जादा है और फेटों में बिल्कूल भी जादा बारिष में हुई है और बादल आप देख सकते को अब यह चाय हुए ही है गहटा आप देख सकते हो अब उठा है और यहाँ पर बादल यह पौरे नीले नीले दिखाई दे रहे हैं यह । और बाइस के बाद जो गाउं है काफी ज्यादा क्लीन में जा रहा है देख सकते हो आप तो अभी हम दूसरे खेत की और चल रहे हैं रास्ते में हैं और यहां पर गाउं देख सकते हो यह बादल जो है रेड रेड सा दिख रहा है काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है और हमा तो यह दोस्तों के जहां पर आया हूं मैं देखने इसको मुझेट बाई करवानी है और इस मैं भी देख सकते हैं और भी भष्पर के खाद मने थोड़ा भूट डाल लखके हैं और इससे क्या होता है गोबर से इसमें केचवा में कीड़े बनते हैं तो इससे पैदावार बहुत अच्छी होती है और नुक्सान नहीं करता है यह जो फर्टिलाजर होता है यूरी अगर हम डालते हैं तो उससे जाद नुक्सान करता है और यहां पर यह महुवा का पेंड हो गया है आप देख सकते हैं यह तो है पहले मैंने दिखाया वित आपक इस बगीचे में दोस्तों यहां पर एक खजूर का पेंड है और यह बहुत छोटा है अभी इतने चोटे पर यह इसमें फल आ गये हैं और मैं आपको फल दिखा रहा हूं इसमें एक दो फल इसमें भी बचे हुए बाकि तो सब बच्चों ने जो है इसको तोड़ोड के खत जो बड़ यह चोटा चोटा होता यह दूसरा मतलब एक अलग खजूर है मैं आपको हाथ में देकर दिखा रहा हूं इसमें नीचे गिरा हुआ है यह देख सकते हो यह यह खजूर है और यह बच्चमन में खाते भी थे लोग हम लोग बहुत जादा बड़ आप तो हम जब यह पक जाता है तो एकदम से यह दार्क हो जाता है डार्क रेड हो जाता है तो यह था आज का जो ब्लॉग मैं आपको दिखाया है और जल्दी ही है अब मैं बनाऊंगा नेक्स्ट ब्लॉग और आप मैं सुच रहा हूं रेग्लर में वीडियोज बनाऊं तो कि अब माइंडसेट क्लियर नहीं हो पा रहा था कि मुझे करने क्या है बट मैं आप सोच रहा हूं कि हम मैं बनाओ regular वीडियो और आप लोग भी ऐसे प्यार सपोर्ट बनाया है रखना ठीक है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और मस्त्रा आज का व्लॉग मज़े आगे आज मैं कर दो